Hello everyone, welcome back to Gyan ka Basta. जैसा कि आपने वीडियो का थंबनेल देखा होगा, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं M.Sc ZOOLOGY के paper tool and techniques in biological science के Question Paper की, जो कि सेशन 2023 का Question Paper है। तो इस तरह से ये वीडियो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। अगर आपके भी पेपर का topic tools and techniques in biological science है तो वीडियो में अंत तक बने रहें। ये जो Question Paper है ये यूनिवर्सिटी वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी का Question Paper है, जो कि 7th Semester, जिसे आप फर्स्ट Semester भी कंसीडर कर सकते हैं, सेशन 2023 में पूछा गया था। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 7th Semester के वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के फर्स्ट पेपर NON CHORDATA का वीडियो भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। आप चाहें तो M.Sc ZOOLOGY से रिलेटेड अन्य वीडियो के लिए भी हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको पता होगा, आपका जो सिलेबस है वो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा चेंज किया गया था। तो आपके बदले हुए पाठ्यक्रम के आधार पर किस तरह के क्वेश्चंस अब पुटअप किए जा रहे हैं, इसकी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के थ्रू आपको मिलने वाली है। सेशन 2023 से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के द्वारा जो भी सिलेबस चेंज किया गया था, नए नए पैटर्न पर क्वेश्चन अब पुटअप किए जा रहे हैं। तो पेपर के पैटर्न को समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी इस वीडियो के थ्रू। तो आप देख सकते हैं आपके सामने M.Sc 7th Semester का Question Paper दिखाया गया है, जो कि सेशन 2023 का ZOOLOGY सब्जेक्ट का पेपर है। सेकंड पेपर है ये tool and techniques in biological science. इस पेपर की जो टाइम ड्यूरेशन है वो है 3 आवर्स की। पेपर 75 मार्क्स का है। तो इस तरह से 3 आवर्स में आपको इस पेपर को कंप्लीट करना है। पेपर में जो भी आपको इंस्ट्रक्शन दी गई हो उनको बहुत ही केयरफुली रीड करें, उसे पढ़ने में लापरवाही ना करें, क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग हमें अपने आंसर को लिखना होता है। Attempt question from all sections as per instruction. तो जो भी इंस्ट्रक्शन हो उन्हीं के अकॉर्डिंग ही आप अपने आंसर को लिखेंगे। तो आइए देखते हैं Question Paper में दिए गए फर्स्ट पार्ट सेक्शन ए को, जो कि वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस कैरी कर रहा है। Attempt all parts of this question, give answer of each part in about 50 words. तो इस तरह से सेक्शन ए में सभी पार्ट्स को अटेम्प्ट करना है। एक आंसर को आपको 50 वर्ड्स में पूरा करना है। 10 क्वेश्चन आपको सेक्शन ए में दिए जाएंगे। तो इस तरह से एक क्वेश्चन के लिए आपको 2 मार्क्स मिलेगा। फर्स्ट क्वेश्चन नंबर है what is photocell. Photocell के बारे में आपको बताना है 50 शब्दों में। नेक्स्ट है define normality. Next what is quantitative analysis.
नेक्स्ट है फोर्थ, व्हाट इज इनऑक्यूलेशन, तो इनोक्यूलेशन के बारे में बताना है। Next, what is use of culture media, culture media के यूज के बारे में बताइए। Next, what is meaning of stationary phase, stationary phase क्या होता है, 50 शब्दों में अपने आंसर को पूरा करना है। नेक्स्ट देखिए question number seventh, define distribution coefficient, distribution coefficient को डिफाइन करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 है, what is electrophoresis. Ninth question है, define gradient gel. Last question number 10 है from the section A, what is power pack, power pack क्या है। तो इस तरह से ये 10 क्वेश्चन थे जो कि सेक्शन ए से दिए गए थे। एक क्वेश्चन का आपको 50 शब्दों में आंसर लिखना था। डायग्राम नहीं ड्रॉ करने के लिए कहा गया है, बट आप ड्रॉ कर सकते हैं तो ज़रूर से ड्रॉ करें, इससे आपका आंसर और भी ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से रिप्रेजेंट होगा एग्जामिनर के सामने और ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। चूँकि ये ZOOLOGY सब्जेक्ट का पेपर है तो डायग्राम तो ड्रॉ करना मस्ट है, तो डायग्राम की प्रैक्टिस भी आप ज़रूर से करें और ड्रॉ करें, लेबल्ड ड्रॉ डायग्राम करें। नेक्स्ट देखिए पेपर के पार्ट 2 पर आते हैं जो कि है section B. Short answer type के क्वेश्चंस इस सेक्शन में दिए गए हैं। सेक्शन बी में आपको किन्हीं 5 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। आंसर लिखने की लिमिटेशन यहाँ पर 200 शब्दों की है, तो इस तरह से एक आंसर आपका 200 शब्द में पूरा होना चाहिए। यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन के लिए 7 मार्क्स मिले, मिलेगा, तो इस तरह से 35 मार्क्स आपको सेक्शन बी से कवर करने हैं। तो आइए देखते हैं सेक्शन बी के इन क्वेश्चंस को। फर्स्ट है question number 2, describe the photometry. Photometry को डिस्क्राइब करिए 200 शब्दों में। नेक्स्ट है third question, write a notes on double pan balance. Next question number 4 है, describe the autoclave. Next fifth question, describe the methods of monitoring of bacterial growth. Bacterial growth को किस तरह से हम मॉनिटर कर सकते हैं, इसके मेथड्स को डिस्क्राइब करिए। नेक्स्ट है question number 6, what is the use of paper chromatography. Paper chromatography के बारे में आपको बताना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं क्रोमेटोग्राफी जो टॉपिक है ये रिपीट किया जाता है और ये इम्पॉर्टेंट भी है। Next seventh question, what is retardation factor, जिसे शॉर्ट फॉर्म में आर एफ कहते हैं, ये क्या होता है इसको आपको बताइए। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 8 है, describe the electrophoretic mobility.
नाइन्थ क्वेश्चन है what is the use of agarose gel. तो इस तरह से ये थे सेक्शन बी में दिए गए क्वेश्चंस और इन क्वेश्चन में से आपको किन्हीं फाइव क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना था। एक क्वेश्चन को आपको दो सौ शब्दों में रिप्लाई करना था। तो इस तरह से ये थे शॉर्ट आंसर टाइप के question from the section B. Next आते हैं सेक्शन सी पर। सेक्शन सी जो कि लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस कैरी कर रहा है और सेक्शन सी में से आपको टोटल दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। एक क्वेश्चन को आपको पाँच सौ शब्दों में रिप्लाई करना है। एक क्वेश्चन के लिए टेन मार्क्स दिया जाएगा। तो इस तरह से सेक्शन सी से आपको ट्वेंटी मार्क्स कवर करने हैं। तो आइए देखते हैं सेक्शन सी के इन क्वेश्चंस को। फर्स्ट है question number ten, describe the principle and use of spectrophotometer. Use और इसके प्रिंसिपल को बताइए स्पेक्ट्रोफोटोमीटर के। Next question number eleven, what is microbial assay. Microbial assay क्या है, डिस्क्राइब कीजिए इसके डिफरेंट मेथड्स को माइक्रोबियल एसे के। पाँच सौ शब्दों में रिप्लाई करते हुए आंसर को पूरा करें, जहां नेसेसरी हो डायग्राम ड्रॉ करें। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, describe the process of separation of biomolecules by thin layer chromatography. Thin layer chromatography का यूज करते हुए बायोमोलिक्यूल्स के सेपरेशन के प्रोसेस को बारे में आपको बताना है पाँच सौ शब्दों के अंतर्गत। तो इस तरह से देखिए क्रोमेटोग्राफी पर अगेन क्वेश्चन रिपीट किया गया। तो इस तरह से ये जो है क्रोमेटोग्राफी वाला टॉपिक ये इंपॉर्टेंट है, इस पर क्वेश्चन रिपीट किए जाते हैं। आप चाहें तो पेपर के दिए गए टॉपिक के अकॉर्डिंग पेपर Question Paper को सर्च करके आप अपनी प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा बूस्टअप कर सकते हैं। आपको हमारे चैनल पर वीडियोस मिल जाएंगी। नंबर ऑफ क्वेश्चन जितना ज़्यादा अटेम्प्ट करेंगे तैयारी उतनी ज़्यादा बूस्टअप होगी और कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता जाएगा। नेक्स्ट देखिए question number thirteen, what is S D S PAGE, describe the different steps of S D S PAGE. तो इस तरह से ये लास्ट क्वेश्चन था जो कि Veer Bahadur Singh Purvanchal university M S C zoology seven semester का सेकंड पेपर था। आशा है इस वीडियो के थ्रू जो भी क्वेश्चंस बताए गए हैं वो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे और पेपर के पैटर्न को समझने में हेल्प करेंगे। वीडियो अच्छी लग जाए तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही अन्य वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video guys. हम मिलेंगे ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay happy, stay connected.